आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। प्रदेश के कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा बल्लभगढ़ शहर के दौरे पर बल्लभगढ़ के प्राचीन पथवारी मंदिर पहुंचे। परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा मंदिर में स्वयं सफाई करते हुए दिखाई दिए और शहरवासियों को संदेश भी दिया। कहा, 22 जनवरी से पहले शहर के सभी मंदिर और धार्मिक संस्थानों में सफाई की जाए। आगामी 22 जनवरी को भगवान श्री रामचंद्र जी की अयोध्या में होने जा रही प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को देखते हुए उस दिन पूरे शहर में मनाई जाएगी दिवाली। शहर के प्राचीन पथवारी मंदिर में जलाए जाएंगे 22,000 दीपक।
सर, बल्लभगढ़ सुबह शहर में आप प्राचीन पथवारी मंदिर पहुंचे हैं, क्या कार्यक्रम रखा गया है?
आज मकर संक्रांति का दिन है। आज बहुत ठंड के कोहरे के बावजूद आज पूरे बल्लभगढ़ शहर के सभी मंदिरों में आज सफाई का कार्यक्रम रखा है और 14 से 22 तक जो पूजा का कार्यक्रम है उसके लिए आज पूजा शुरुआत हुई। प्राण प्रतिष्ठा जो कार्यक्रम अयोध्या नगरी में रखा है और सभी मंदिरों को साफ सफाई के लिए हम सब लोग लगे हुए हैं। सब सामाजिक धार्मिक संगठन सभी लोग लगे हुए हैं, एक व्यक्ति नहीं, सब लोग इस सफाई में लगे हुए हैं। और इससे क्या है कि आज से भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम है और मेरा आह्वान है कि सभी लोगों से कि 22 तारीख को जब उत्सव हो, दिवाली जैसा हो, उस कार्यक्रम में सभी लोग बढ़ चढ़ कर भाग लें। और हम यहाँ से शुरुआत करेंगे, 22,000 दीपक जलाकर पथवारी मंदिर से शुरुआत करेंगे और सभी लोगों ने जो धार्मिक सामाजिक संगठन जो कार्यक्रम है सब लोग अपने मंदिरों में लगे हुए हैं और सफाई अभियान में लगे हुए हैं। और ये कार्यक्रम भगवान राम, जिस दिन भगवान राम का जन्म और अयोध्या नगरी था, और ये कार्यक्रम भव्य कार्यक्रम होगा और इसके लिए देश और दुनिया के लोग देखेंगे। भगवान राम का जो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम पूरे भारत में बड़ी धूमधाम के साथ मनाया जाता
आपने बल्लभगढ़ के पथवारी मंदिर को ही आखिरकार दीपक जलाने के लिए चुना है, क्या खासियत इस मंदिर की रही है जो स्थान को आपने चुना है?
है। यह ऐतिहासिक नगरी है। पथवारी मंदिर का अपना महत्व है। पथवारी मंदिर का अपना महत्व है कि पथवारी मंदिर पहले से था और पथवारी मंदिर के कई महत्वपूर्ण जो निर्णय हैं ये पथवारी मंदिर से। और मेरा आह्वान है कि पुराना मंदिर है और पुराने हमारे पूर्वजों का मंदिर है और यहाँ से प्राण प्रतिष्ठा का जो कार्यक्रम हो यहाँ से लाइव भी रहेगा और यहाँ से लोग देखेंगे भी। और इसमें शहर का सब लोग यहाँ पे खुला है, खुली जगह है, सब लोग यहाँ आ सकते हैं।
मंत्री जी 22 को अयोध्या जा रहे हैं क्या? 22 तारीख को।
नहीं, 22 तारीख को तो हम पे कार्यक्रम नहीं है। 22 तारीख को कार्यक्रम बहुत ज़्यादा VIPs वहाँ आने देश और दुनिया से। हम 22 के बाद फिर फरवरी में जब समय मिलेगा तब हम अयोध्या जाएंगे। और हम नहीं, बल्लभगढ़ के haryana के बहुत से लोग 22 के पूजन के बाद जब फरवरी में समय मिलेगा उसमें।